नमस्कार दोस्तों, ashus cooking magic से मैं आशु आप सबके लिए आज रिक्वेस्टेड वीडियो लेके आई हूँ। आज मैं कोई खाने की रेसिपी आपको नहीं बताऊंगी, आज मैं आपको बताऊंगी tambe ki bottle ko andar se kaise saaf karte हैं। तांबे के बर्तनों को साफ़ करने का मैंने वीडियो पहले बना के डाल रखा है अपने यूट्यूब चैनल पे, और उसी वीडियो के नीचे मुझसे बहुत सारे लोगों ने रिक्वेस्ट करी कि मैं tambe ki bottle को andar se saaf karne का तरीका बताऊं। अंदर से बॉटल को साफ़ करना बहुत मुश्किल होता है, लेकिन इसको साफ़ करने का मैं बहुत आसान तरीका आपके साथ शेयर कर रही हूँ। बिना मेहनत के चुटकियों में आप अपनी tambe ki bottle को फटाफट साफ़ कर सकते हैं। वीडियो को एंड तक देखिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। तो चलिए झटपट साफ़ करते हैं tambe ki bottle को अंदर से।
बॉटल को साफ़ करने से पहले मैं आपको tambe ki bottle दिखा देती हूँ बहुत अच्छी तरीके से कि देखिए ये कितनी गंदी है। इसको दिखाने में मुझे बहुत प्रॉब्लम हो रही है क्योंकि इसके अंदर टॉर्च की रोशनी डालना ही बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, तो इसको साफ़ करना कितनी बड़ी प्रॉब्लम होगी। लेकिन आज मैं जो विधि आपके साथ शेयर कर रही हूँ उससे ये बॉटल बहुत आराम से, बहुत ही कम समय में बिना मेहनत के साफ़ हो जाएगी। तो चलिए देखते कैसे साफ़ करते हैं। एक कटोरी हमने ले ली है और यहाँ पर हम इसमें डालेंगे साइट्रिक एसिड। ये साइट्रिक एसिड आपको बाज़ार में राशन की दुकान पे बहुत आसानी से मिल जाएगा, नहीं तो आप इसको ऑनलाइन भी मंगा सकते हैं। ऑनलाइन ये नींबू सत के नाम से भी आता है और साइट्रिक एसिड के नाम से भी आता है। जैसा कि आप देख सकते हैं ये मात्र पचास रुपये का है, सस्ता भी है और ये नींबू से बनता है, तो ये बिल्कुल सेफ़ है आपके हाथ के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे मैं लगभग एक से डेढ़ चम्मच साइट्रिक एसिड ले ले रही हूँ कटोरी में। और मैंने पिछला भी वीडियो बनाया था tambe ki bottle या तांबे के बर्तनों को साफ़ करने में मैंने साइट्रिक एसिड यूज़ किया था, तो उस समय लोगों ने मुझसे क्वेश्चन किया था कि ये हाथों के लिए सेफ़ है कि नहीं है। ये हंड्रेड परसेंट सेफ़ है, आपके हाथ इससे ख़राब नहीं होंगे। अब हम इसमें डाल रहे हैं नमक, दो चम्मच, कोई भी खाने वाला नमक आप यूज़ कर सकते हैं। और अब हम इसमें पानी डाल देंगे, तो एक घोल सा हम तैयार कर लेंगे और इन ती-, इन सब चीज़ों को हम अच्छे से मिला देंगे। साइट्रिक एसिड और नमक को हम अच्छे से घोल में, मतलब पानी में घोल देंगे, जिससे कि ये एक अच्छा सा घोल तैयार हो जाए। ये बहुत पावरफुल घोल है। जैसा कि आपने देखा कि बॉटल अंदर से बहुत ज़्यादा गंदी है, तो हम उसको कैसे साफ़ करें? कोई हमें ऐसा घोल बनाना है ना जिससे कि वो टच होते ही तांबा साफ़ हो जाए। तो ऐसा ये घोल तैयार हो गया। अब आप ये देखिए, मैं ये पानी का घोल इस tambe ki bottle को ऊपर से साफ़ करके आपको दिखा रही हूँ, जिससे कि जहाँ जहाँ पे हम ये पानी डाल रहे हैं इस घोल का, ये देखिए अपने आप तांबा कलर चेंज कर दे रहा है। आप देख रहे हैं ना, बिना रगड़े, बिना स्कॉच ब्राइट या बिना कोई पीताम्बरी या कोई भी मेहनत के हल्का सा पानी डाला, हाथों से मैं इसको ऐसे टच कर दे रही हूँ, फैला दे रही हूँ पानी को, और ये देखिए तांबा अपने आप साफ हो रहा है। ये बहुत पुरानी बॉटल है, बहुत ज़्यादा गंदी है, तो जो ये ऊपर से ऐसे साफ़ हो रही है तो सेम इसी तरह से ये अंदर से भी साफ़ हो जाएगी।
इस घोल को हमने इस बॉटल में डाल दिया है, तो अच्छे से आप पानी में इसको मिला के घोल को डालें और इसके बाद ढक्कन लगा दें। कुछ नहीं करना है। अब चलते हैं हम लोग इसको साफ़ करने के लिए सिंक की तरफ, क्योंकि यहाँ तो ये हम इसको साफ़ करेंगे तो अच्छे से साफ़ नहीं होगी। इसको इसी तरह से आप शेक करते रहिए।
शेक करने से या हिलाने से क्या होगा कि बॉटल के अंदर की सतह में जो गंदगी है वो अच्छे से फूल जाएगी। तो लगभग दो से तीन मिनट आप बॉटल को अच्छे से शेक कर लीजिएगा, इससे आपकी बॉटल अच्छे से गंदगी अंदर फूल जाएगी। अब हम इसमें डालेंगे विम लिक्विड। तो विम लिक्विड मैंने इसमें आधा चम्मच के करीब डाल दिया है। इसके बाद मेरे पास बॉटल साफ़ करने वाला ब्रश है। इस ब्रश की हेल्प से हम अंदर अच्छे से इसको रगड़ रगड़ के साफ़ कर देंगे। अगर आपके पास ब्रश नहीं है तो कोई बात नहीं, आपकी बॉटल तब भी बहुत अच्छे से साफ़ होगी। आप ढक्कन लगा करके इसको वैसे ही हिलाते रहिए बॉटल को खूब अच्छे से दो तीन मिनट तक, फिर थोड़ा सा रेस्ट करिए, फिर दो तीन मिनट और हिला के साफ़ करिए। घोल को अंदर की तरफ घुमाते रहिए, आपकी बॉटल बिना ब्रश के भी अच्छे से साफ़ हो जाएगी। मेरे पास ब्रश है तो मैं ब्रश से इसको साफ़ कर रही हूँ। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि मैं बिना हैंड ग्लव्स पहने इसको साफ़ कर रही हूँ। मेरे हाथ में कोई प्रॉब्लम नहीं हो रही है। लेकिन मेरी उन लोगों से रिक्वेस्ट है कि जिन लोगों को अगर डिटर्जेंट पाउडर से एलर्जी है, हाथ में जलन होती है, तो वो लोग ज़रूर ग्लव्स पहन के ये काम करें, तो उन्हें साइट्रिक एसिड से भी हल्की सी जलन होगी। ठीक है, जिनको डिटर्जेंट पाउडर से प्रॉब्लम नहीं होती है वो आराम से मेरी तरह काम कर सकते हैं। अब हम ब्रश को निकाल देंगे और जो घोल अंदर था उसको थोड़ा सा एक स्कॉच ब्राइट में लगा के बाहर से भी हम बॉटल को अच्छे से चमका देंगे। तो देखा आपने, बॉटल बिल्कुल गुलाबी गुलाबी तांबे की हो जाएगी, अंदर से बिल्कुल गुलाबी कलर की आपकी बॉटल निकलेगी। इतनी साफ हो जाएगी कि आपको यकीन नहीं होगा कि ये वही बॉटल थी जो पहले आपने देखी थी। तो अब हम कुछ नहीं करेंगे, बाहर से साफ़ हो गई। चलिए अब आपको अंदर से दिखाते हैं। तो यहाँ पे मैं एक बार इसको अच्छे से हिला लूँ, ज़रा अच्छे से शेक कर लूँ, कोई कसर ना बाकी रहे कि हल्की सी भी गंदगी आपको ना दिखाई दे। तो चलिए अब हम खोल के दिखाते हैं। तो ये देखिए मैं ये लिक्विड डाल रही हूँ, देखिएगा इसका कलर को आप ध्यान से देखिएगा, ग्रीन ग्रीन निकल रहा है। देख रहे हैं कितनी गंदगी निकली है बॉटल के अंदर से। अब हम इसको पानी डाल के अच्छे से धो लेते हैं। तो आप देख सकते होंगे बॉटल के मुंह की सतह कितनी अच्छे से साफ़ हो चुकी है, वैसे ही वो अंदर से भी साफ़ हो चुकी है। अच्छे से पानी से आप धो लीजिए। साइट्रिक एसिड और नमक और पानी से हमने बॉटल को साफ़ किया है, विम लिक्विड यूज़ किया है। तो कोई भी ऐसी चीज़ नहीं है कि जो आपको नुकसानदेह हो, आपकी हेल्थ के लिए नुकसानदेह हो, ऐसा कुछ भी नहीं है। और यहाँ पे देखिए बॉटल अंदर से बिल्कुल गुलाबी हो गई है, ये तांबे का बिल्कुल असली कलर निकल के आया है, है ना। बहुत ही लाजवाब टिप। तो देर किस बात की है, जल्दी से मेरे इस वीडियो को लाइक करिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करिए, जिससे उन्हें भी पता चल सके कि बिना मेहनत के तांबे की बोतल को अंदर से कैसे चुटकियों में चमकाया जा सकता है। और मेरे चैनल ashus cooking magic को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी मत भूलिएगा। दोस्तों इसी तरह के लाजवाब kitchen hacks के मैंने और भी सारे वीडियोस बनाए हैं, उन वीडियोस को भी आप जाके ज़रूर देखें।
तांबा, पीतल, चांदी, सोना, लोहा, एल्युमिनियम, मैंने हर तरह के मेटल को साफ़ करने की बड़ी ही आसान विधियों के वीडियोस मैंने बना रखे हैं और साथ ही में मैंने लाजवाब खाने की भी रेसिपीज़ बनाई है, तो उनको भी देखिए। यहाँ पे मैंने बॉटल को धो लिया है, अब हम इसको अच्छे से सूखे कपड़े से पोंछ लेंगे। तो जब भी आप तांबा या पीतल किसी भी मेटल के बर्तन को धोएं तो उसको पोंछिएगा ज़रूर। तो ये देखिए चकाचक गुलाबी गुलाबी तांबे की दोनों बॉटल हमारी चमक के साफ हो चुकी है। इस मेथड को आप हफ्ते 10 दिन में एक बार ज़रूर से साफ करें, जिससे कि आप साफ तांबे की बॉटल में ही पानी पिएं। अगर आप गंदे तांबे की बॉटल में पानी पिएंगे तो उससे आपको फ़ायदा नहीं, नुकसान ही होगा। तो स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और मेरे इसी तरह के अमेजिंग वीडियोस को देखते रहिए और मुझे अपने सजेशंस भी दीजिएगा कि मैं आगे आप लोगों के लिए किस तरह के और वीडियोस बनाऊं। तो अपना ख्याल रखिएगा, हम फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.